अज़ आज बनाने जा रहे हैं मश्रूम की सब्जी तो उसके लिए देखे मैंने यह पैकिंग वाली जो मिश्रूम है वह मंगवाई है और यह पैकिंग खोलेंगे और इसको देखेंगे कि यह सही है यह नहीं कई बार निचे के इसा शड़ा वा निकाल जाता है यह देखे य इसकी एक जो है यह तो सड़ी हुए हलकी से ज्यादा निया तो वह निकाल देंगे उसके बाद यह देखे जो मैं मसाला डालूंगी इसमें यह मैंने लेस्टन लिए कुछ यह मिर्चे लिए है चोटा साइज मिर्च का और यह देखो क्या जो है मीडियम साइड के लिए मैं अपर का जो हिस्से बिल्कुल नरम होता है वह निकाल लेंगे सब्जी में डालने के लिए और यह जो जिली से निकल रही है इसको निकाल के कच्रे में डालेंगे इसी तरह से यह रेकिए यह सारी इस तरह साफ करेंगे कि यह जो ब्लैक कलर की जिली है वह बिल्कुल इसके अपनी जो मिश्रूम में बिल्कुल साफ लगे यह उपर वाली जो है वाइट कलर का पड़ा साब निकाल के रख लेंगे सब्जी में डालने के लिए और इसी तरह से मिश्रूम कर लेंगे यह अराम से करेंगे बनाते हैं तो अपस्तों ल्यक्ति है लोगा है जो और इसी तरह से ने को रखें से बनाटना लगाए और देखे हैं अब हम इस नीती कृटना अश्रूम कर दो देखेंगे दो टीन महम नाम रखेंगे शाफ करेंगे इस को बारिक बारिक काटेंगे ताकि यह ज़्यादा टाइम ना बनने में, और एक तो इसको बारिक काटेंगे, सब्जी बन के तैयार हो जायाए अगर थोड़ी मोटी काटेंगे तो उसमें ज्यादा शेट्किन लगाने के जरूरत होती है तो तो हम इसको बारिक ही काटेंगे और चना दाल के साथ यह बारिक जो काटेंगे वो एकदम सही में उसके साथ बनेगी जाल भी अपनी गल के तेयार हो जाती है इसके साथ अगर आप मेरे युटूब चैनल पे नहीं हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल डदन को पर भी जरू रूर घणा यह झाल और आप Chemo 事 सकेरो तो प्लीज मियरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना बार Maori के- ढूजायब लें मश्रुम कूडे इसे से बारीग बारीग६ारी लेगए एक बारीग बारीग है चोटा इसे पघ्यकम है और साइज है। जाब फत्ली है है तो मुझा जो पर अब्तान ुक्विख करेंगों तो उपर का अब उताइं बदर numू करेंगे काट के थैयार करेंगे अभर प्रेंड्स है अगर से वीडियों ह Tea अच्छी लग लिएा ayam तो कमेंट प्लीज जरूर किया करें और अपको और कॉन्सी वीडियों थेकनी होती है वह भी मुझे ऍरिट मैं बताना कि आपको ये वीडियो चाहिए और मैं कोशिश करूंगे पूरी कि आपको वीडियो बढ़ना के बताऊं तो फ्रेंड्स आगे ये देखिए मैंने ये पूरा काटके और पानी से दो लिए हैं दो तीन बार तो कि इसमें हलके से मिट्टी भी लेती और जो पैकिंग लेके आती रहता है वह मैं तेल डालंगे जालेगे अश्वाव करें तो अश्वार बहुंड पानी रहता है बोस्का भी अच्छी तरह सब्सक्ार हो धूरा अच्छी तरह महीं जाकर लिए वार्गलदे बहुगत भी तो तो मैं पूरा मसाला हम भूल लेंगे तो तो फोड़ा हलका सा पानी रहता है बहुत शूक जरूरी होता है यह तो पूरी सब्जी में स्मेल आती है कच्छे मसाले की उसके बाद एक चोथा ही चमच हल्दी डाली है और यह नमक डाल रही हूं मैं इसके अंदर और यह मेरा जो नमक है मैं आपको बताती हूं हमेशे हैं कि मैं सेंधा नमक बाकी का मसाला उता है वो डालेंगे जैसे कि यह पीसा हुआ धनिया है तो इस चमच में छोटी है तो 4-5 चमच इसके अंदर आराम शे डाल देगे अगर आप बढ़ा चमच लेती हो तो दो चमच ही काती होंगे तो यह चार-5 चमच मैंने इसमें यह जीरे के ए धनिया के ड तो मैंने यह अपने हिसाब से ढ़ने एकट्र मेरा मैसूम है और लगवे आधि कटोरी में ने यह जो है दाल बिगोके रखी ती वह है तो कि मैसाला सा जो यह फिर निकाला हुआ था उसी सब्सक्राइब दिखने में भी तो खाने में चाहिए टेस्टी हो लेकिन वह सेकल से ही नहीं खाने कामन करता तो यह देखे मैंने इस तरह से मिश्रूम जो है अच्छी तरह से ने पीड लिया इसको हातों से चोड़के और फिर इसमी कूकर में डालें क्योंकि इसके अंदर से पानी हो निगलता है तो उसके लिए हम इसमें तीन से चार चीठिया लगाएंगे पहले दाल इसको इसके अंदर बात में डालेंगे तो पहले हम यह अच्छी तरह मिला के मिश्रूम को यह देखे यह दो है इसमें देकोडिला पना रहा है है कर्ची लाते टाइम तो इसके अंदर हम चीठिया अराम से लगा सकते हैं चार पांच सीठिया लगाएंगे तो यह पहले आधी जो है गल जाएगी मश्रूम उसके बाद यह देखिए मैंने यह देकन उतार के अपको दिखा रही हूं और बात में यह देखे मैं डाल जो है वो डाल रही हूं और डाल डाल फावन से रहा दया है तो पानी डालते हैं तो फिर कुकर को हम बंद करेंगे और इसको हमाँ वह पांच साथ सीटि लगाएँए इसमी तो ओडरा सा दकार में पर टंबड़ को इन चने में मैं पहले हैंद्वाने में प्राइच है ऐज तो फद्वेद्व ऑ लेत्वडर को हमारी तयार हो चुकी है इसकी ग्रेवी जादा नहीं है पूरी है जितनी रखनी चाहिए थी उतनी ही है यह देखे इस तरह से तेल भी अच्छा निकला हुआ इसके अंदर सब्जी में तो फ्रेंट्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेट में बताना थैंक्यू फ् झाल